Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए आज बहुत सारे काम जो हैं काफ़ी दिनों से पेंडिंग भी हो जाते हैं, बहुत सारा काम चल भी रहा है, लेकिन जो मौसम में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रहे हैं उनसे थोड़ा सा अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक देखिए बहुत ठंडा था और एकदम से टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है। काफ़ी सारे लोगों के मेरे पास कमेंट्स भी आते हैं कि उनके पौधे ख़राब हो रहे हैं। तो देखिए इस समय Fruit Plant खरीदने का रिस्क ना लें। अब आप कोशिश करें कि बारिश के दिनों में लगाएं। मैंने आपसे वीडियो में शेयर भी किया था कि मार्च के महीने के बाद पौधे नहीं लगाते क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है। देखिए ऐसा नहीं है कि कुछ पौधे सर्वाइव भी कर जाते हैं, बट चांसेस कम हो जाते हैं। इसलिए आप जो पौधे लगा रहे हैं उन्हें थोड़ा सा आप ध्यान दें, आप डिले कर दें थोड़ा सा। और आज मैं क्या-क्या काम कर रही हूँ ये सब आपके साथ वीडियो में शेयर करूँगी और क्या Update मेरे यहाँ चल रहा है वो भी मैं आपके साथ सारा कुछ इस वीडियो में शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे जो है काम मुझे आज करने हैं। एक तो फर्टिलाइज़र जो मैं आज दूंगी अपने प्लांट्स को, वो मैं फ्रूट्स प्लांट को तो देखिए मेरा अलग ही रूटीन रहता है उनको देने का, तो वो तो मैं अलग सेक्शन रखती हूँ। हाँ, फ्लावर्स को और जो जितनी भी वेजिटेबल्स मेरे यहाँ ग्रो हो रही हैं उन सबको आज मैं वेस्ट डिकम्पोजर देने वाली हूँ। देखिए सब्जियाँ भी मेरी काफ़ी कुछ जो है ग्रो हो गई हैं और काफ़ी बढ़ गई हैं। और देखिए हॉलीहॉक का फ्लावर्स कलर मुझे बड़ा प्यारा लगता है ये। और ये देखिए फ्लावर फ्रेंड्स, कितने ज़बरदस्त फ्लावर्स लगे हैं। आप ये देखिए फ्लावरिंग बहुत ज़बरदस्त हो रही है। और देखिए यहाँ पर भी थोड़ा डैमेज भी हो गए हैं और काफ़ी सारी निकल रही है। मैं इनकी बहुत ज़्यादा केयर भी नहीं कर पाती, बट उसके बाद भी देखिए आप, बस सिंगल सुपर फॉस्फेट का फर्टिलाइज़र मैं बल्ब वाले पौधे को देती हूँ। और देखिए उसके अलावा मैं कुछ भी नहीं करती हूँ। ये कितने साल से इस मिट्टी में लगे हुए हैं, उसके बाद भी देखिए मेरा रिज़ल्ट बहुत खूबसूरत है। काफ़ी टाइम तक भी रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी तो ये जो हैं थोड़े डैमेज होने लग जाते हैं। देखिए जब भी अगर आपको ये, जैसा अभी तो इसमें फ्लावर आ रहा है, अगर ये डैमेज हो जाता है तो यहाँ से इसको कट करके अलग कर दें। जैसे कि अब ये जो स्टॉक है इसको मैं यहाँ से आज थोड़ा सा नीचे से कट कर दूँगी ताकि कुछ और भी निकले तो निकल जाए। और देखिए फ्रेंड्स, गुलदाउदी का सीज़न तो नहीं है बट फ्लावरिंग हो रही है। मैं क्या करती हूँ कि हर बार इनकी जो कटिंग्स वगैरह होती है, जैसे मैंने इस, इसमें पॉट में लगा दी है, कुछ इस पॉट में लगा के सेव कर देती हूँ नेक्स्ट ईयर के लिए। बट देखिए मैंने अलग से लगाया तब भी इनमें कितने अच्छे से फ्लावरिंग चल रही है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे मैंगो लग गए हैं और ये देखिए कितने अच्छे से लग गए हैं। फर्टिलाइज़र मैंने इन्हें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स देने थे, वो दे चुकी हूँ मैं। और देखिए फ्रेंड्स, जितने भी पुराने टमाटर के पौधे थे मैंने मोस्टली सभी हटा दिए हैं, लेकिन अभी कुछ में फ्रूट्स लगे हुए थे, जैसे कि सामने आप देख रहे हैं इतना वेट हो गया तो पूरा ज़मीन पर गिर गए। उसकी वजह से देखिए नीचे से फ्रूट्स, ज़मीन अब गर्म हो जाती है तो ये जलने लग गए थे, तो मैंने थोड़ा सा ऊपर इन्हें किया है। तो अब मैं इन्हें निकाल दूँगी। मैंने नए टमाटर के पौधे ग्रो कर दिए हैं। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ जो मेरे पुराने टमाटर के पौधे थे उन सबको निकाल कर मैंने नए लगा दिए हैं, कुछ भिंडियों के पौधे लगा दिए हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी ककड़ी हम हार्वेस्ट भी कर चुके हैं और अभी इसमें आ रही है। ये मैंने एक्चुअली फर्स्ट टाइम ही अगर मैं कहूँ ग्रो की है।
ये देखिए, नीचे भी लगी हुई हैं। और फ्रेंड्स, इस सामने जो नेट आप देख रहे हैं, इस बार मैंने ये लगाई क्योंकि जो मैं बेल वाली सब्ज़ियाँ लगाती हूँ तो मेरे पास जगह कम है तो यहाँ पर इसे थोड़ा सा चढ़ाने में ईजी हो जाता है क्योंकि बेल वाली थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है तो काफ़ी अच्छे से वो ग्रो करती हैं। और देखिए यहाँ पर जो है मैंने मेरी तोरी लगाई है और देखिए तोरी आना स्टार्ट हो गई है। ये देखिए, आज मैं आपको सारा कुछ दिखाऊंगी क्या क्या चल रहा है। देखिए तोरी बनना स्टार्ट हो गई है। यहाँ से टमाटर हटाकर भी मैं कुछ सब्जियाँ जो है लगा दूँगी। और फ्रेंड्स देखिए, मैंने अभी अभी नोटिस किया कि मेरे करौंदे में फ्लावरिंग हो रही है। और ये देखिए, इसे मैंने वेस्ट डिकम्पोज़र का जो फर्टिलाइज़र होता है मोस्टली वही देती हूँ इसमें मैं। ये देखिए, और ये वाला प्लांट जो मैंने अपनी सीड से ही ग्रो किया और इसका आप रिजल्ट देखिए, ढाई से तीन साल बाद इसमें जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई। देखिए मैंने आपको दिखाया भी है इसे कैसे ग्रो किया जाता है। बीज से, जो मार्केट में बीज मिलते हैं उन्हीं से मैंने इसे ग्रो किया है, तो आप इसे ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए मेरी सहजन कितनी अच्छे से, मुझे उम्मीद नहीं कि तीन महीने के बाद, चार महीने में इसमें इतनी अच्छे से जो है फ्लावरिंग हो जाएगी। प्लांट में लीव्स कम है और फ्लावर्स ज़्यादा हैं। और देखिए इसके लिए अगर मैं ये कहूँ कि कंटेनर का सिलेक्शन थोड़ा बड़ा कीजिए, हालांकि मैंने तो बिग में ही लगाया है, आप इसे छोटे कंटेनर में, क्योंकि बहुत जल्दी से ग्रोथ करता है। हालांकि मैंने नीचे से यहाँ से जो इसे काफ़ी कुछ प्रून भी किया था, बट उसके बाद इसकी हाइट बहुत ऐसे लंबे में ज़्यादा ज़्यादा जाती है। और फ्रेंड्स ये वाला जो मेरा वाइट मदार का पौधा होता है, देखिए इसमें कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और देखिए ये मेरे करेले करेले एक्चुअली मैंने कुछ सब्जियां थोड़ी सी लेट हो गई लगाने में, क्योंकि Fruit Plant की वजह से उनका इतना काम हो जाता है, तो सब्जियों में मैं थोड़ा सा लेट हो जाती हूँ लगाने में, क्योंकि फरवरी में मुझे इनका भी बहुत काम होता है, तो थोड़ा सा डिले होता है मेरा ये प्रोग्राम। और फ्रेंड्स यहाँ मैंने जो है मक्का लगाई है और यहाँ टिंडे, और मेरे टिंडे कुछ आ भी गए हैं उधर की तरफ, बहुत छोटे से पौधे में ही आ गए हैं। और फ्रेंड्स फाइनली अंजीर भी मेरी देखिए गमले में लग गई है और बहुत आसानी से लग जाती है, कटिंग से ग्रो कीजिए, इसे लगाइए। और ये देखिए इसके पास में ही मेरे संतरे का पेड़ है, उसमें भी संतरे आ गए हैं। मैं तीनों जो प्लांट्स मैंने ख़रीदे थे उनका Update भी आपके साथ इसमें शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स ये देखिए मेरे लेमन का साइज, कितने बड़े बड़े लेमन लग गए हैं। हालांकि वो थोड़ा अंदर है तो मैं इसलिए नहीं दिखाऊँ क्योंकि कांटे होते हैं। तो ये देखिए साइज़ कितना अच्छे से हो गया है। और यहाँ देखिए लेमन कितने अच्छे से लग गए हैं। बहुत आसानी से आप इन्हें गमले में ग्रो कर सकते हैं, बस थोड़ी सी केयर कीजिए और वाटरिंग का ध्यान रखिए, फर्टिलाइज़र का। और ये तो देखिए पूरा लबालब भरा हुआ है। ये मुझे वैसे ही बहुत खूबसूरत लगता है अपने गार्डन में। और देखिए फ्रेंड्स जो मैंने ग्रेप्स की कटिंग लगाई थी उसमें भी फल आ गए हैं। ये देखिए एक जगह नहीं काफ़ी जगह आ गए। ये देखिए कितने अच्छे से बंच तैयार हो गए हैं। और ये इसका मदर प्लांट है, इसमें भी देखिए ग्रेप्स बन रहे हैं।
आज मैं अपनी जो फूल और सब्जियों को फर्टिलाइज़र दे रही हूँ वो इस तरीके से वेस्ट डिकम्पोजर, इसको देने का मेरा सबसे अच्छा मुझे तरीका लगता है, बहुत फास्टेस्ट मेथड हो जाता है। यानी कि इतने सारे प्लांट है तो एक मैं पूरा जो ये बकेट होती है मेज़रमेंट के हिसाब से मालूम होता है कि कितना इसमें पानी आता है और उस हिसाब से इसमें जैसे कि एक साथ ही इंक्लूड कर देती हूँ। और उसके बाद फिर जितनी भी फल सब्जियाँ जितनी भी लगी हैं और फल भी अगर फ्रूटिंग उन पर हो रही तो हल्के वाटरिंग उसकी भी कर देती हूँ उन पर भी। तो ये इस तरीके से मैं जो है फर्टिलाइज़र देती हूँ। शाम के समय देखिए कुछ पौधों पर मैं नीम ऑयल का स्प्रे भी ज़रूर करती हूँ ताकि बीच बीच में जैसे क्या होता है कि एफिड्स का अटैक्स बहुत ज़्यादा हो जाता है। और आज मैं थोड़े से ये नए वाले स्टिकी पेपर और लगाने वाले, क्योंकि काफ़ी पुराने हो गए, छः सात महीने हो गए इनको, और इनका मुझे बहुत बेस्ट रिजल्ट मिला है। तो ये भी मैं आज इनको चेंज करूँगी, मेरे पास रखे हुए हैं। और ये देखिए जो मैंने प्लांट मंगाया था कस्टर्ड एप्पल का, ये देखिए, और इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है, ये देखिए ये देखिए। हालाँकि मेरा भी इस पर फ्रूटिंग लेने का कोई इरादा नहीं है, क्योंकि प्लांट बहुत छोटा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर लिया भी तो सिर्फ एक फ्रूट या दो फ्रूट, इससे ज़्यादा नहीं। क्योंकि देखिए काफ़ी अच्छी जो मैंने तीनों प्लांट वहाँ से मंगाए तो देखिए मेरे काफ़ी अच्छे पौधे निकले हैं। और देखिए जो आंवला मंगाया था उसकी ग्रोथ भी आप देखिए काफ़ी अच्छी चल रही है। और देखिए दूसरा जो नागपुरी ऑरेंज का प्लांट है, इसने भी अपनी देखिए ग्रोथ इसकी भी स्टार्ट हो गई है, यहाँ से देखिए। और अब इसमें फ्रूट्स भी लगे हैं, मुझे लगा था शायद गिर जाएंगे बट नहीं, देखिए। और देखिए ये तो मिट्टी में कई बार सीड्स आ जाते हैं तो ऑटोमेटिकली अपने आप लग जाते हैं। बहुत सारे फ्लावर प्लांट्स भी देखिए इस तरीके से जो ये मैंने लगा लिए हैं, ये पुराने ही पौधे होते हैं, अपने आप फिर से हो जाते हैं स्टार्ट ग्रोथ इनकी। देखिए कॉम्फोर्ना के भी मैंने कुछ नए प्लांट्स जो है सीड से रेडी कर लिए हैं, बस एक में ही मैंने लगाए हैं, ज़्यादा पॉट में तो इसे नहीं लगाया है। हालांकि इसी में ही तीन चार पौधे हैं तो इसे थोड़ा सा अलग करके मैं दूसरे पॉट में लगा दूंगी। तो ये इनमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है, पूरी समर अगर आपको फ्लावर्स चाहिए तो आप गोमफोर्ना को लगाइए। और ये जैसे ग्लेराडिया के मेरे प्लांट्स हैं, ये भी देखिए मैंने ख़रीदा नहीं था, कहीं से फ्लावर्स ही मैं लेकर आई थी, कहीं लगे हुए थे, तो उसी से मेरे गार्डन में इतने हो गए हैं, अपने आप ये चलते रहते हैं आजकल। और देखिए फ्रेंड्स विनका की तो मैंने बहुत सारी कटिंग्स लगा ली हैं, यानी कि कटिंग नहीं भी लगाई तो इस तरीके से देखिए इनके जो सीड्स होते हैं आसपास के गमलों में गिर जाते हैं और अपने आप रेडी प्लांट हो जाते हैं। तो काफ़ी प्लांट जो मैंने इसके रेडी कर लिए हैं। इस तरीके से आप जो नए पौधे तैयार करते हैं उनमें फ्लावरिंग और ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये मेरे पुराने ही पौधे, बस इन्हें थोड़ा बारिश का पानी कम से कम लगे। और ये देखिए मेरे अडेनियम के प्लांट जो मैंने सीड से तैयार किए थे, ये देखिए ये भी जो है काफ़ी अच्छे हो गए हैं। थोड़ा सा देखिए वही वीड्स हो जाते हैं, तो इन्हें भी अलग करना बहुत ज़रूरी है। और मेरे पिटूनिया के पौधे में ही देखिए इसमें कोई पिछली बार का कोई सीड्स रह गया होगा या कोई कोई कटिंग रह गई होगी तो पुदीना ही लग गया है। हालांकि पुदीना मैंने वहाँ पर लगाया हुआ है, काफ़ी अच्छे से मेरे जो पुदीना चल रहा है इस समय। अभी तो देखिए विंटर के ये प्लांट्स हैं, ये भी काफ़ी सारे चल रहे हैं, बस अब धीरे धीरे, लेकिन वो होगा इनको मैं थोड़ा शेडेड आज कर दूँगी तो ताकि ये अच्छे से चलें। और देखिए बल्ब वाले प्लांट है, उनकी ग्रोथ भी अब अच्छे से स्टार्ट हो गई है, काफ़ी सारे जो होते हैं।
ये समर के बहुत अच्छे फ्लावर्स होते हैं। देखिए मैंने ये ख़रीदे नहीं है, ये मैं अक्सर जैसे कई बार मैं पेट्रोल पंप पर गई थी, वहाँ से मैं इसके फ्लावर्स लेकर आई थी। और ये देखिए इत एक बार सिर्फ आप इन्हें लगाइए, हर साल लगाने की ज़रूरत ही नहीं, अपने आप जो है ये ग्रो होते रहते हैं। और ये देखिए जीनिया के पौधे मैंने सीड से ग्रो किए थे, तो काफ़ी सारे हो गए और काफ़ी जगह मैंने लगा भी दिए, कुछ मैं थोड़े सब सेपरेट भी करूँगी इन्हें। देखिए एक ही पॉट में तीन तीन चार चार जो है जीनिया लग गया है, तो इसे भी थोड़ा सा ठीक करना है मुझे, या फिर इसी में ही चलते रहने दूँगी। देखिए पॉट की बड़ी प्रॉब्लम होती है, अगर मैं ये बात करूँ तो बहुत सारे फ्लावर्स हो जाते हैं और उन्हें कहाँ पर लगाओ समझ में नहीं आता है। देखिए फ्रेंड्स थोड़ी बहुत क्लीनिंग तो मैंने कर दी है, हालांकि आज धुलाई मैंने नहीं की है, काफ़ी धूप होने लगी है अब। और देखिए बनाना के प्लांट की मेरी ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई, जो जी नाइन बनाना की मैंने वैरायटी लगाई थी उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। आड़ू के पौधे में मेरे इस बार फ्रूट्स लगे, बट इतनी ओले की वजह से कुछ ही फ्रूट्स लगे थे, दो तीन ही लगे थे फर्स्ट टाइम एक साल के पौधे में, तो लेकिन वो मतलब नहीं रह पाए इस बार। तो चलिए नेक्स्ट टाइम Fruit Plant में तो यही होता है कि आपको नेक्स्ट ईयर तक वेट करना पड़ेगा। देखिए हमारे पास जिनके पास स्पेस कम होता है उनको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, पौधों को इधर से उधर शिफ्ट बहुत करना पड़ता है और वो काम बड़ा हो जाता है कि क्योंकि जगह होती नहीं है और आपको ये सब काम करने पड़ते हैं, तो काम काफ़ी बढ़ जाता है। और गर्मी जो है एक्चुअल में जो धीरे धीरे गर्मी आती है, धीरे सर्दी आती है, उससे प्लांट भी अच्छे से सर्वाइव करते हैं। अब एक जो ये इस तरीके से एकदम से तीस से एकदम चालीस जो जंप करता है जैसे टेम्परेचर, ना तो हमारी बॉडी सर्वाइव करती है, प्लांट्स भी देखिए उसमें डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो बट वही है, नेचर है, आप कुछ नहीं कर सकते उनका। तो थोड़ा थोड़ा काम मैं भी अपना रेगुलरली रेगुलर डेली ही करती हूँ, बट संडे को ही होता है क्लीनिंग का और बहुत कुछ। अगर किसी में, हालांकि देखिए मुझे हैंड पॉलिनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बट जब कोई बड़ी सब्जियाँ होती, कद्दू वगैरह हुआ, तो उनमें मैं कर लेती हूँ कि रिस्क नहीं लेती हूँ, वरना हनी बीज काफ़ी आते हैं तो वो प्रॉब्लम नहीं आती है। तो आज मैंने देखिए काफ़ी कुछ Update भी आपके साथ अपना शेयर किया है, कुछ नए फ्रूट्स भी लग गए हैं। अभी तो पौधों की ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है, थोड़ी देखभाल करनी पड़ेगी इनकी काफ़ी अच्छे से। और वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.